नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे हिमाचल प्रदेश में हुए Tehsil Welfare Officer के प्रश्न पत्र को, और इसमें हम पूरे के पूरे सौ प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। अगर इसमें कुछ त्रुटि रह जाए दोस्तों तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अपनी ओर से मैंने पूरी कोशिश की है कि आप तक मैं सही उत्तर बताने की कोशिश करूं। तो चलिए दोस्तों बिना देर किए शुरुआत करते हैं लेक्चर की। सबसे पहला प्रश्न है, देखिए, संघीय शब्द लैटिन भाषा के शब्द फेदुस से लिया गया है जिसका अर्थ है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर सी, नियम। अगला प्रश्न है देखिए, संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में निम्नलिखित में से कौन सी कार्यात्मक वस्तुएं हैं? तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर दो, तीन और पाँच इसके क्या हैं, सही हैं। सी इसका सही उत्तर होगा। दूसरे में देखिए सार्वजनिक वितरण प्रणाली, फिर उसका लघु उद्योग और मत्स्य, तो ये चीज़ इसमें क्या है, शामिल है। अगला प्रश्न है देखिए, कौन सा संवैधानिक संशोधन बिल आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों को आरक्षण प्रदान करता है? तो सही उत्तर है विकल्प नंबर सी एक सौ चौबीस। भारत के पहले विधि अधिकारी के रूप में किसे जाना जाता है? तो ये हैं आपके भारत के महान्यायवादी। अगला प्रश्न है देखिए, संविधान चौहत्तरवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे में उल्लेख है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर बी, ठीक है, नगरपालिकाओं के कार्य। प्रश्न नंबर छः है देखिए, पॉकेट वीटो का प्रयोग किसके द्वारा किया जाता है? तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर बी, भारत के राष्ट्रपति के द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, भारत में पंचायती राज व्यवस्था लाने के पीछे मुख्य उद्देश्य क्या था? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर सी, स्थानीय निकायों को राजनीतिक शक्ति का केंद्रीकरण। ठीक है, प्रश्न संख्या आठ है देखिए, संसद के सदस्य की अयोग्यता के बारे में विवाद का फैसला करने के लिए कौन अधिकृत है? तो यह आपके राष्ट्रपति, विकल्प नंबर बी। राज्य को केंद्र सरकार द्वारा दी जाने वाली सहायता में कौन सा अनुच्छेद अनुदान से संबंधित है? तो यह है आपका आर्टिकल 275। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, प्रश्न संख्या दस, निम्नलिखित में से कौन सा कथन लोकपाल और लोकायुक्त के बारे में सही है? तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर डी, एक, दो और तीन। ठीक है, ये तीनों क्या हैं, सही हैं। अगला है what is J A M Trinity, मतलब जे ए एम त्रिमूर्ति क्या है? तो यह है आपका जन धन आधार, ठीक है, मोबाइल, विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, भारत में थोक मूल्य सूचकांक में निम्नलिखित में से किस वस्तु का अधिकतम वजन है? तो इस वाले प्रश्न का जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा फूड आइटम, ठीक है, खाद्य सामग्री। अगर इस प्रश्न में कुछ गलत है तो दोस्तों आप मुझे वो भी कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, क्योंकि विकल्प नंबर सी शायद इसका हो सकता है, आप इसको भी करेक्ट कर लीजिएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है देखिए, ऊर्जा का उत्पादन, परिवर्तन और उपयोग प्रमुख चिंताएं हैं।
तो ये किसकी है देखिए, यह आपका औद्योगिक गतिविधि। थर्टीन का क्या होगा विकल्प नंबर ए। प्रश्न संख्या चौदह है देखिए, निम्नलिखित में से कौन मुद्रास्फीति से सबसे अधिक लाभान्वित हैं? तो इससे होता है आपका विकल्प नंबर सी, देखिए जो कर्ज लेने वाला होता है, कर्ज लेने वाला। ठीक है, प्रश्न संख्या पंद्रह है देखिए, भारतीय वेतन नीति निम्न पर आधारित है। तो ये है आपका विकल्प नंबर सी, देखिए इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा फिफ्टीन का, जीवन स्तर की लागत। सोलहवां प्रश्न है देखिए, C A P A R T का पाठ किससे संबंधित है? तो ये है आपका ग्रामीण कल्याण कार्यक्रमों की सहायता और मूल्यांकन करना। तो सिक्सटीन का हो, क्या होगा विकल्प नंबर ए सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है देखिए, ई ए एस स्टैंड्स फॉर, तो ये है आपका रोजगार गारंटी योजना। ठीक है, उसके बाद है प्रश्न संख्या अठारह, भारत में छिपी हुई बेरोजगारी मुख्यतः सीमित है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा, सही होगा एक और दो, कृषि क्षेत्र और ग्रामीण क्षेत्र। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या उन्नीस, नव उद्घाटित हेल्पलाइन उद्यमी मित्र सहायता के लिए है। तो ये किसकी सहायता के लिए है देखिए विकल्प नंबर बी है इसमें, तो ये है आपका सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योगों की। ठीक है, प्रश्न संख्या बीस, इनमें से कौन भारत में गरीबी का कारण नहीं है? तो ये है आपका देखिए ग्रामीण से शहरी भारत में लोगों का प्रवासन। ठीक है, अगर आपको इस प्रश्न में थोड़ा सा डाउट है तो आप मुझे वो भी बता सकते हैं कि इसका उत्तर कुछ और होना चाहिए था। प्रश्न संख्या इक्कीस है देखिए, भारत के सिंचित अंचलों में भूमि चिरायता निम्न कारणों से खारा हो रही है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर सी, अधिक सिंचाई का उपयोग। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, बर्फीला तूफान किस प्रकार के प्राकृतिक खतरों के अंतर्गत आता है? तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर ए, वायुमंडलीय। ठीक है, प्रश्न संख्या तेईस है देखिए, हिमालय के किस भाग में हम करेवा पाते हैं? तो ये है आपका कश्मीर हिमालय। ठीक है, विकल्प नंबर सी होगा तेईस का। प्रश्न संख्या चौबीस है देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी नदी एक दरार घाटी में बहती है? तो यह है आपकी नर्मदा। क्लियर है। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, कर्क रेखा कहाँ से होकर नहीं गुजरती है? तो नहीं पूछा गया है देखिए, इसमें होना था विकल्प नंबर बी ओडिशा। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, भारत का पूर्वी देशांतर है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है देखिए विकल्प नंबर ए। अगला प्रश्न है देखिए, पश्चिमी घाट की पश्चिमी ढलानों को भौगोलिक वर्षा क्यों होती है? ठीक है, प्रश्न संख्या सत्ताईस देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर डी। तो विकल्प नंबर डी क्या होगा, इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, दक्षिण पश्चिम मानसून की ढलान का सामना करने के कारण। प्रश्न संख्या अट्ठाईस है देखिए, टेक्टोनिक गतिविधि के कारण निम्न में से किस झील का निर्माण हुआ है? तो ये हुआ आपका वुलर झील। तो 28 का क्या होगा? सी होगा। 29 है देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे आर्द्र क्षेत्र है? तो ये होगा आपका विकल्प नंबर ए, उत्तर पूर्वी भारत और पश्चिमी तट। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, निम्न में से कौन भारत का पहला बायोस्फीयर रिजर्व था? तो ये आपका नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व। तीस का क्या होगा? विकल्प नंबर ए। थर्टी फर्स्ट है देखिए, ये कहते हैं कि स्थानीय आर्थिक विकास को प्रोत्साहित करने के लिए बुनियादी सेवाओं को बढ़ावा और अच्छी तरह से योजनाबद्ध रूबर्न क्लस्टर बनाना ग्रामीण विकास मंत्रालय सरकार भारत ने कितने समूहों को एच के लिए स्वीकृत किया है? तो जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर बी, छः प्रतिशत, सॉरी छः, ठीक है। उसके बाद देखिए, सतलुज नदी निम्नलिखित में से किस स्थान पर भारतीय क्षेत्र में प्रवेश करती है? तो ये आपका शिपकी के पास, जो कि नौर है, ठीक है। उसके बाद है देखिए, कमेरी या चोली जोजी, चदरू, कमरबंद, चालन या सुथन और घास या पुआल से बना जूता हिमाचल प्रदेश की किस जनजाति महिलाओं की पोशाक है? तो ये आपका पंगवाल, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा संयोजन सही है? थर्टी फोर प्रश्न संख्या देखिए, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा विकल्प नंबर डी, वाक्यांक ये क्या है? नृत्य है, यही सही है। नेक्स्ट है देखिए थर्टी फाइव, हिमाचल प्रदेश की सबसे प्राचीन कला और वास्तुकला क्या है? तो ये है आपकी खासा स्टाइल कल कला, या यूं कहें खश कहते हैं या खस भी आप इसको कह सकते हैं। नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या 36, निम्नलिखित में से किस पेंटिंग स्कूल को राजा उदय सिंह के शासनकाल में पहली बार शाही संरक्षण मिला था? तो ये है आपका चंबा पेंटिंग स्कूल, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए सैंतीसवां, 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश के किस जिले ने पूरे देश में सबसे अधिक बाल लिंगानुपात दर्ज किया है? तो ये आपका लाहौल और स्पीति, ठीक है। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश पशुपालन विभाग निम्न में से किस कुक्कुट प्रजाति की उन्नत नस्ल को प्रदेश में लेकर आया है? तो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर ए, रोम्बुलेट, ठीक है। उसके बाद 39 है देखिए, निम्नलिखित संयोजनों का मिलान करें और गलत संयोजन का चयन करें, ठीक है। इनमें से हमने गलत देखनी थी कि कौन सी है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर डी, तो ये क्या है, दियों का त्यौहार नहीं है, ठीक है। उसके बाद है देखिए प्रश्न संख्या 40, शिमला पास्ट एंड प्रेजेंट पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो ये है आपका विकल्प नंबर ए, ये है ई जे बक, ठीक है। उसके बाद प्रश्न संख्या 41 से देखिए कि आपने इनको मिलान करना था जो सही कौन सा है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका फोर्टी वन का विकल्प नंबर ए। ठीक है, आप बाकी आप इसको मिलान कर लीजिए। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या बयालीस। ये कहते हैं कि सन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान दी गई सेवाओं के लिए निम्न में से सिरमौर के किस राजा को ब्रिटिश सरकार ने एक बहुमूल्य पोशाक और सात तोपों की सलामी से सुशोभित किया? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए प्रश्न संख्या बयालीस का, ये होगा आपका विकल्प नंबर ए, राजा शमशेर प्रकाश। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, किसने प्रादेशिक परिषद का नेतृत्व किया जिसका गठन 15 अगस्त उन्नीस सौ सत्तावन को किया गया था? विकल्प नंबर बी, करम सिंह ठाकुर। ठीक है, हिमाचल प्रदेश में स्टेट वाइड एरिया नेटवर्क, ठीक है, लॉन्च करने के लिए राज्य बना, कौन सा राज्य बना है? तो ये आपका पहला राज्य। ठीक है, H I R M N ninety nine H P के प्रगतिशील किसान द्वारा विकसित निम्नलिखित फलों में से किसकी एक किस्म है? तो ये थी आपकी एप्पल की। ठीक है, विकल्प नंबर सी क्या होना था, इसका सही उत्तर होना था। हालांकि यहाँ पर एप्पल और मैंगो इधर उधर कर दिया इन्होंने, मैंगो के नीचे सेब लिख दिया, एप्पल के नीचे आम लिख दिया है। ठीक है, तो एप्पल के लिए है ये। ठीक है, प्रश्न संख्या छियालीस है देखिए, निम्नलिखित में से किस स्थान पर याक ब्रीडिंग रिसर्च स्टेशन स्थित है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए, यह आपका विकल्प नंबर डी, ठीक है, लोसर में। अगला प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा hydro electric power project Delhi के राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के लिए पेयजल आपूर्ति योजना के रूप में कल्पना की गई थी? ठीक है, तो प्रश्न संख्या सैंतालीस का भी क्या होगा, डी होगा, Renuka dam hydro electric project. अगला प्रश्न है देखिए, कृषि जनगणना 2011 के अनुसार कुल भूमि भू संपत्ति का कितने प्रतिशत छोटे और सीमांत किसानों के पास है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है विकल्प नंबर ए, सतासी दशमलव नौ पाँच। ठीक है, अगला है देखिए, एचपी के निम्न में से किन स्थान पर अंगोरा खरगोश संवर्धकों को खरगोश प्रदान करने के लिए अंगोरा खरगोश फार्म कार्यरत है? तो यह आपका कंडवारी कांगड़ा और नगवाई मंडी, विकल्प नंबर सी। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, भारत सरकार ने एचपी को एक गोजातीय प्रजनन राष्ट्रीय परियोजना को मंजूरी दी है, परियोजना की केंद्रीय सहायता का पैटर्न क्या है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर डी, सौ प्रतिशत। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या इक्यावन, Himachal Pradesh forest ecosystem climate proofing project K F W bank Germany की सहायता से एचपी राज्य के निम्न में से किन राज्यों में लागू किया गया है? यह है आपका चंबा और कांगड़ा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, ग्राम पंचायत घर के निर्माण, मरम्मत और उन्नयन के लिए दो दशमलव पाँच शून्य करोड़ को निम्नलिखित में से किस योजना के तहत पचास ग्राम पंचायतों के लिए जारी किए गए हैं? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर एक, राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान। ठीक है, बावन का क्या होगा, विकल्प नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा मुख्यमंत्री सेवा संकल्प हेल्पलाइन ग्यारह सौ का मुख्य घटक नहीं है? तो यह है आपका विकल्प नंबर डी, कौशल वृद्धि प्रशिक्षण और नियुक्ति प्रदान करना। तो तिरपन का क्या होगा आपका, डी होगा। फिफ्टी फोर है देखिए, निम्नलिखित में से कौन से कथन हिमाचल प्रदेश की बेटी है अनमोल योजना के बारे में सही हैं? दोस्तों पूरे के पूरे ऑप्शंस को मैं यहाँ पर नहीं पढ़ पाऊंगा, नहीं हमारी वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, ठीक है। तो इसलिए सिंपल मैं इसका आपको उत्तर बता देता हूँ कि फिफ्टी फोर का देखिए कौन सा उत्तर होगा। इसका जो सही उत्तर है देखिए वो होगा विकल्प नंबर ए, एक और दो इसमें क्या है, सही है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से कथन हिमाचल प्रदेश की और सौर मिंचाड़ योजना के बारे में सही हैं? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए सी, एक और तीन, ठीक है। अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या छप्पन, निम्न में से कौन से कथन मुख्यमंत्री शहरी आजीविका गारंटी योजना के बारे में सही हैं? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए विकल्प नंबर एक और दो, ठीक है। अगला प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित में से कौन से कथन अटल स्कूल वर्दी योजना के बारे में सही है? तो सत्तावन का देखिए क्या है, विकल्प नंबर सी, एक और तीन। नेक्स्ट है अट्ठावन, ये कहते हैं कि हिमाचल स्वास्थ्य योजना सेवा योजना, ठीक है, हिम केयर के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? तो अट्ठावन का देखिए क्या होगा, एक और दो इसके क्या हैं, सही हैं। नाइन फिफ्टी नाइन है देखिए, निम्न में से किस कथन, निम्नलिखित में कौन से कथन हिमाचल प्रदेश की पंचवटी योजना के बारे में सही हैं? तो इसका भी सही उत्तर क्या होगा, एक और दो इसमें सही उत्तर होंगे। नेक्स्ट है देखिए सिक्सटी, ये कहता है कि which of the following statements are correct about एक बूटा बेटी के नाम स्कीम, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर ए, एक और दो, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से कथन पीएम स्वनिधि योजना के बारे में सही हैं? इकसठ, इसका भी क्या होगा, विकल्प नंबर ए इसका करेक्ट होगा, एक और दो। अगला है देखिए बासठ, निम्नलिखित में से कौन से कथन अटल सुरंग के बारे में सही हैं? तो बासठ का जो प्रश्न है देखिए इसका जो सही उत्तर होगा दो और तीन, है ना। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या तिरसठ, ये कहते हैं कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार बीस के अनुसार शिक्षक ग्रेड तक मातृभाषा या क्षेत्रीय भाषा में पाठ पढ़ाने में सक्षम होंगे। तो ये है ग्रेड फाइव, ठीक है। तिरसठ का देखिए क्या होगा, विकल्प नंबर ए। अगला प्रश्न है देखिए, जू संक्रमण के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? तो ये है आपके देखिए विकल्प नंबर डी, एक दो तीन और चार, ये सब के सब क्या हैं, सही हैं। नेक्स्ट है देखिए पैंसठ, ई वे बिल प्रणाली के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? तो इसका उत्तर होगा एक और दो, ठीक है, सिक्सटी फाइव का। अगला प्रश्न है देखिए सिक्सटी सिक्स, राष्ट्रीय कामधेनु के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? तो इसके बारे में जो सही कथन है देखिए वो कौन से हैं आपके, सिक्सटी सिक्स का सी होगा, ठीक है, विकल्प नंबर सी।
ठीक है, जो एक और दो हैं। अगला प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित में से कौन से कथन भारत नेट परियोजना के बारे में सही हैं? सिक्सटी सेवन है देखिए, इसका भी विकल्प नंबर ए क्या होगा, सही होगा, एक और दो इसमें सही हैं। नेक्स्ट है देखिए सिक्सटी एट, वनबंधु कल्याण योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इसका जो मुख्य उद्देश्य है देखिए विकल्प नंबर बी, आदिवासी का कल्याण। ठीक है, सिक्सटी नाइन है देखिए, विश्व पर्यावरण दिवस 2020 का विषय क्या है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प number D, housing for all, एक बेहतर शहरी भविष्य। ठीक है, सत्रहवां प्रश्न है, भारत के कानून और न्याय मंत्रालय द्वारा हाल ही में जारी अधिसूचना के अनुसार किस देश को प्रत्यागामी राज्य घोषित किया गया है? तो ये है आपका विकल्प नंबर ए, इसका क्या होगा, सही होगा। ठीक है, संयुक्त अरब अमीरात। ठीक है, किस देश को अगले तीन वर्षों के लिए संयुक्त राष्ट्र निकाय कन्वेंशन ऑन माइग्रेटरी स्पीशीज की अध्यक्षता मिली है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए यह है भारत। ठीक है ना, प्रश्न संख्या बहत्तर है देखिए, निम्नलिखित में से कौन से कथन भारत यूरोपीय संघ फ्लैगशिप कॉल के बारे में सही हैं? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर सी, एक और दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए तिहत्तरवां, निम्नलिखित में से कौन से कथन आपदारोधी अवसंरचना के बारे में सही हैं? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर सी, एक और दो। ठीक है, फिर है आपका विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ के अनुसार किस दशक को स्वस्थ आयु का दशक नाम दिया गया है? तो यह आपका 2020 से 2030। ठीक है, किस देश के न्यायालय ने सरकार को एकल उपयोग प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगाने का आदेश दिया है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए 75 का विकल्प नंबर सी। ठीक है, यह है आपका बांग्लादेश। ठीक है, उसके बाद देखिए फियो फिजियोलॉजी या मेडिसिन के लिए नोबेल पुरस्कार 2020 किस वायरस की खोज के लिए तीन वैज्ञानिकों को दिया गया है? तो यह आपका विकल्प नंबर सी हेपेटाइटिस, सॉरी विकल्प नंबर डी हेपेटाइटिस सी। ठीक है, सतहत्तर है देखिए, दो समान और विपरीत बल एक दूसरे को रद्द करते हैं, हालांकि कार्रवाई और प्रतिक्रिया जो एक दूसरे के बराबर और विपरीत हैं एक दूसरे को रद्द नहीं करते हैं, क्योंकि ये क्या है? 77 देखिए, यह आपका विकल्प नंबर बी, ये विभिन्न शरीर पर कार्य करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, कोलाइडल घोल में बिखरे हुए चरण कणों द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन को इसके माध्यम से गुजरने के रूप में जाना जाता है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा आपका विकल्प नंबर बी। कौन सा प्रभाव है ये? टिंडल प्रभाव। ठीक है, 79 है, जब हम खाना पकाने की प्रक्रिया के दौरान सब्जियों में नमक डालते हैं तो सब्जियां पानी छोड़ती हैं, इसके लिए कौन सी क्रियाविधि जिम्मेदार है? तो विकल्प नंबर बी है देखिए इसमें एक्सोओस्मोसिस। ठीक है, नेक्स्ट है, अनुवांशिक सामग्री का आदान प्रदान होता है, तो ये होता है आपका यौन प्रजनन, विकल्प नंबर बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is civil disobedience movement, सविनय अवज्ञा आंदोलन क्या था? तो ये एटी वन है देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर डी, ये सभी गुलामी से मुक्ति भी, क्रांति भी और सरकार के कुछ कानूनों, मांगों और आदेशों का पालन करने के लिए सक्रिय इनकार, ठीक है ना। 83 है देखिए, 82 सॉरी, रामकृष्ण मिशन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर सी, ठीक है, एक दो और तीन, ये तीनों क्या हैं, सही हैं। Which of the following statements is correct, ठीक है ना, तो ये कहा गया है कि कौन सी इनमें से सही है स्टेटमेंट, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए 83 का वो होगा विकल्प नंबर सी, दोनों ही क्या हैं, सही हैं। अगला प्रश्न है देखिए 84, ये कहते हैं कि निम्नलिखित घटनाओं का विचार करें और उन्हें सही कालक्रमानुक्रम में व्यवस्थित करें, ठीक है। तो विकल्प नंबर डी इसका क्या होगा, सही होगा। सबसे पहले क्या आपका मुस्लिम लीग आएगा, उसके बाद फिर आपका जलियांवाला बाग हत्याकांड है, फिर उसके बाद खिलाफत और उसके बाद सविनय अवज्ञा आंदोलन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 85, कांग्रेस के निम्नलिखित में से किस सत्र में नया संविधान अपनाया गया था और एक कार्य समिति का गठन किया गया था? तो ये वाले जो प्रश्न का उत्तर है देखिए ये होगा विकल्प नंबर बी, नागपुर अधिवेशन 1920, ठीक है। उसके बाद है देखिए 86, निम्नलिखित में से कौन भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम के बारे में गलत है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए विकल्प नंबर ए, ब्रिटिश सम्राट के कुछ समय के लिए बिल पर वोटों का अपना अधिकार बनाए रखा, ठीक है। 86 का क्या होगा, ए होगा। नेक्स्ट है देखिए, ये कहते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो 87 का देखिए, वारेन हेस्टिंग्स भारत के पहले गवर्नर जनरल थे या लॉर्ड कैनिंग भारत के पहले वायसराय थे? तो इसमें केवल दो सही हैं, ठीक है ना। अगला है 1902 में फ्रेजर कमीशन की नियुक्ति किसके लिए की गई थी? तो ये की थी आपके जो पुलिस रिफॉर्म्स थे उसके लिए। नेक्स्ट है पूर्ण स्वराज्य या पूर्ण स्वतंत्रता की मांग कांग्रेस ने निम्नलिखित में से किस सत्र में की थी? ये की थी लाहौर सत्र 1929 में। आगे है प्रश्न संख्या 90, देखिए निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम लॉर्ड क्रॉस के अधिनियम के रूप में भी जाना जाता है? तो ये वाला जो प्रश्न का उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर बी, भारतीय परिषद अधिनियम 1892। निम्नलिखित में से किस आंदोलन ने हिंदू धर्म और संस्कृति के खिलाफ एक विद्रोह विकसित किया है? तो दोस्त, दोस्तों इस प्रश्न का जो उत्तर होगा वो मेरे हिसाब से ए या सी में से एक होना चाहिए था। करेक्ट इसमें हालांकि नहीं कह सकते, फिर भी अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर पता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर वो भी बता सकते हैं। नेक्स्ट है देखिए, राजा राम मोहन राय ने एक ईश्वर की अवधारणा कहाँ से उधार ली? तो ये ली थी इन्होंने उपनिषद, विकल्प नंबर सी। नेक्स्ट है, ब्रह्म साम्राज्य का, ब्रह्म समाज का विरोध करने के उद्देश्य से धर्म सभा की स्थापना किसने की थी? विकल्प नंबर सी है देखिए, राधाकांत देव। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के विधवाओं के विवाह का को वैध बनाया। तो ये था आपका अधिनियम पंद्रह। ठीक है, नेक्स्ट है नाइन्टी फाइव, पाणिनि की अष्टाध्यायी किस पर आधारित है? तो ये है आपका व्याकरण। ठीक है, फिर है धर्मसूत्र विवाह को वर्गीकृत करते हैं, तो ये है आठ प्रकार। ठीक है, नाइन्टी सेवन है देखिए, जैन धर्म के त्रिरत्न में किसका समावेश नहीं है? तो ये है आपका सही भोजन, राइट फूड। ठीक है, नाइन्टी एट है देखिए, बुलिंद वाग के पुरातत्विक अवशेष किससे जुड़े हुए हैं? तो ये हैं आपके विकल्प नंबर ए देखिए पाटलिपुत्र। ठीक है, स्तूप वास्तुकला में सोपानों का संकेत है। इसका जो सही उत्तर था देखिए वो है विकल्प नंबर सी, विकल्प नंबर बी सीढ़ियाँ। आखिरी प्रश्न आज का देख लेते हैं दोस्तों, Dashavatar temples at Deogarh belongs to, तो ये किससे संबंधित है? तो ये था आपका विकल्प नंबर सी देखिए गुप्ता पीरियड, जो गुप्त काल से। तो ये थे दोस्तों पूरे के पूरे सौ प्रश्न जो तहसील वेलफेयर ऑफिस की परीक्षा में पूछे गए थे। अगर इन प्रश्नों में मुझसे कुछ त्रुटि रह गई हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर वो चीज़ बता सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। आपको वीडियो कैसा लगा ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। शुक्रिया, जय हिंद।